हेलो फ्रेंड्स तो भाई आज हम बात करने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका उत्कृष्ट या अक्रिय गैसें क्या होती है, ठीक है? एग्जाम में देख सकते हो इससे कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर साल आपके 2019, 20, 21, 22 मतलब हर साल आपके एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है? तो देख सकते हो भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अक्रिय गैसों की प्रमुख विशेषताएं पूछी जाती है, आयनन विभव ऊंचे क्यों होते हैं, इलेक्ट्रॉन बंधुता शून्य क्यों होती है, ठीक है, और ये निष्क्रिय क्यों होते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन एक ही वीडियो पे आज हम लोग देखेंगे। हर साल देख सकते हो, हर साल आपके पूछे जाते हैं, ठीक है। तो भाई प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि आज हम देखेंगे उत्कृष्ट या अक्रिय गैसें क्या होती है, ठीक है। इसका पूरा मतलब डिटेल में इसे समझेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलो बात करते हैं उत्कृष्ट या अक्रिय गैसें होती क्या है, ठीक है। देख सकते हो पूरा आपका ये जो हीलियम परिवार का तत्व होता है आपका, मतलब शून्य वर्ग के तत्व, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, अक्रिय गैस तत्व कहते हैं, ठीक है। ये आपका शून्य वर्ग है, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडान, ठीक है। देख सकते हो शून्य वर्ग में स्थित आपका ये कौन सा जीरो वर्ग है, जीरो ग्रुप है, इसमें हीलियम, नियान, आर्गन, क्रिप्टान, जीनान और रेडान, ठीक है, जीनान तथा रेडान आवर्त सारणी, देखो जीवान, जीनान तथा रेडान आवर्त सारणी के शून्य वर्ग के तत्व हैं, ठीक है। ये देख सकते हो helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडान, ये किस वर्ग के तत्व हैं, शून्य वर्ग के। आप इन्हें अक्रिय गैस या निष्क्रिय गैस के नाम से भी जानते हो, उत्कृष्ट गैसें कह सकते हो, ठीक है। तो ये भी इसके नाम होते हैं, ठीक है। अब बात करते देखो कहा गया उत्कृष्ट या अक्रिय गैसों के सभी कक्ष पूर्णता भरे होने के कारण ये संतृप्त होती हैं और इसी कारण रासायनिक रूप से निष्क्रिय होती हैं, इसीलिए इन्हें अक्रिय या उत्कृष्ट गैसें कहा जाता है। भाई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की आपकी ये जो शून्य वर्ग के तत्व हैं इन्हें उत्कृष्ट गैसें क्यों कहते हैं, ठीक है। तो यही है आपका कि उत्कृष्ट या अक्रिय गैसों के सभी कक्ष क्या होते हैं, पूर्णतया भरे होते हैं। अभी देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब इसका निकालेंगे, देख सकते हो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हमने निकाला हुआ है आपका शून्य वर्ग के तत्वों का। हीलियम का जो होता है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस टू होता है, नियान का one S two, two S two, two P six, इसी प्रकार से आर्गन का one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, ठीक है। क्रिप्टान का देख लो छत्तीस परमाणु क्रमांक है, इसका भी देख सकते हो, और इसी प्रकार से जीनान और रेडान का भी हमने निकाल रखा है, ठीक है। तो ये है आपकी हीलियम परिवार के तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। देखो आपको नीचे बताया भी गया है कि उत्कृष्ट या अक्रिय गैसों का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P six होता है। इसमें उपस्थित सभी कक्षक पूर्ण रूप से भरे होते हैं, ठीक है, पूर्ण रूप से भरे होते हैं, सारे कक्षक पूर्ण रूप से भरे होंगे, ठीक है। आप इस पे किसी पे भी देखोगे, देखो six S two, six P six, five S two, five P six, यहाँ देखो four S two, four P six, ऊपर three S two, three P six, इसी प्रकार से two S two, two P six, ठीक है, two S two, two P six, और केवल हीलियम में वन एस टू है, ठीक है। मतलब सारे आपके विन्यास क्या होंगे, N S two, N P six, ठीक है।
और केवल हीलियम पे केवल वन एस टू है, और देख सकते हो two S two two P six, three S two, three P six यही है। तो यही कहा गया उत्कृष्ट या अक्रिय गैसों के सभी कक्ष क्या होते हैं, पूर्णता भरे, पूर्णता भरे होते हैं इस पे, ठीक है। और इसी कारण से संतृप्त होती हैं और इन्हें निष्क्रिय गैस कहते हैं, और इसी कारण से इन्हें अक्रिय या उत्कृष्ट गैसें भी कहा जाता है। तो भाई एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा ये हो गया, ठीक है। देख सकते हो ये आपका पूछा जाता है कि अक्रिय कि आपका अक्रिय गैसों के निष्क्रिय होने का कारण या अक्रिय होने का कारण बताओ, ठीक है। आपका आ गया अगला देखो, उत्कृष्ट या अक्रिय गैसों का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इतना होता है N S two N P six, ठीक है। आप बात करें इलेक्ट्रॉन बन्धुता क्यों शून्य होती है, तो उत्कृष्ट या अक्रिय गैसों का विन्यास N S two N P six होने के कारण अत्यधिक स्थायी होते हैं, इस कारण इलेक्ट्रॉन ग्रहण, ग्रहण करने की क्षमता इनमें नहीं होती। क्या बात कही गई देखो, और इनकी इलेक्ट्रॉन बन्धुता शून्य होती, क्यों शून्य होती ये बात करते हैं। देखो N S two N P six इसका विन्यास होता है, तो मतलब आपको यहाँ से क्या पता चला कि आपका सारे कक्षक क्या है, पूर्ण रूप से भरे। देखो एस पे आपके दो इलेक्ट्रॉन अधिकतम, पी पे छः, तो जब इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से भरे तो ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण नहीं कर पाएंगे, इनकी ग्रहण करने की क्षमता इनमें नहीं होती, जिसके कारण इनकी इलेक्ट्रॉन बन्धुता जीरो होती है, शून्य होती है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता नहीं होती, इस कारण से इनकी इलेक्ट्रॉन बन्धुता शून्य होती है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बता सकते हो क्यों इलेक्ट्रॉन बन्धुता आपकी इनकी जीरो होती है अक्रिय गैस तत्वों की, ठीक है, क्योंकि इस पे इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की क्षमता ही नहीं होती। अगला, इनके उच्च आयनन विभव इनके उच्च स्थायी विन्यास N S two N P six के विन्यास के कारण होते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि आयनन विभव क्यों ऊंचे होते हैं, तो क्यों ऊंचे क्यों होते हैं, क्योंकि इनका विन्यास N S two N P six होता है, ठीक है। इनके कक्षक बाहरी कक्षक पूर्ण रूप से भरे होते हैं, इस कारण से इनके आयनन विभव ऊंचे होते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आप आसानी से बता सकते हो। और इलेक्ट्रॉन बन्धुता क्या होती है, जीरो, क्योंकि इसमें N S two N P six विन्यास के कारण इनके सारे कक्षक पूर्ण रूप से भरे होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर नहीं सकते, ठीक है। तो देख सकते हो आप, देखो ये हो गया। आप बात करते हैं अक्रिय गैसों की विशेषताएं। देखो अक्रिय गैसों की प्रमुख विशेषताएं, ठीक है, आपकी अक्रिय गैसों की जो विशेषताएं हैं, तो देखो अक्रिय गैसें साधारणतः रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग नहीं लेती। ये क्या करती है, साधारणतः रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग नहीं लेती, ठीक है। और समस्त अक्रिय गैसें रंगहीन, गंधहीन तथा स्वादहीन होती हैं। और देखो ये सभी एक परमाणु गैस, ये जो हीलियम, नियान, ये सारी गैसें एक परमाणु, इसमें एक परमाणु होता है। एग्जाम्पल के तौर पर सी एल टू पे दो परमाणु, लेकिन हीलियम, नियान इनमें क्या होता है, एक परमाणु गैसें हैं, ठीक है। तो देख सकते हो साधारणतः रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग नहीं लेती, अक्रिय गैसें रंगहीन, गंधहीन तथा स्वादहीन होती है और ये एक परमाणु गैसें होती है। तो ये हो गए इसके विशेषताएं, ठीक है। तो ये देख सकते हो। आप बात करते हैं, देख सकते हो ये वाला भी था कि आपकी अक्रिय गैसों की विशेषताएं लिखी है। आप बात करते हैं हीलियम और नियान के महत्वपूर्ण उपयोग, जो कि एग्जाम में पूछे जा चुके क्वेश्चन, ठीक है। तो बात करते हैं हीलियम के उपयोग क्या होते हैं। देखो हीलियम के उपयोग कहा गया भोज्य पदार्थों के संरक्षण में यह प्रयुक्त होती है। क्या होता है, भोज्य पदार्थों के संरक्षण में इसे प्रयुक्त किया जाता है हीलियम को, क्योंकि इसमें जीवाणु विकसित नहीं हो सकते। इसमें क्या होता है, जीवाणु विकसित नहीं हो सकते।
ठीक है, अगला देखो उपयोग थर्मामीटर, हीलियम थर्मामीटर जो होता है कम ताप पर कार्य में प्रयुक्त होता है, इससे कम ताप पर हम लोग कार्य कर सकते हैं हीलियम थर्मामीटर से, ठीक है। अगला देखो आपका कह रहा है हीलियम थर्मामीटर कम ताप पर कार्य में प्रयुक्त होता है, ठीक है, तो मतलब जो हीलियम का थर्मामीटर होता है। अब अगला देखो हीलियम ऑक्सीजन मिश्रण 80% हीलियम व 20% ऑक्सीजन का मिश्रण जो होता है दमा तथा अन्य श्वास की बीमारियों में प्रयुक्त होता है, ठीक है। दमा तथा अन्य श्वास की बीमारियों में 80% हीलियम व ऑक्सीजन का मिश्रण प्रयुक्त होता है, ठीक है। तो ये थे हीलियम गैस के उपयोग। अब बात करते हैं नियान गैस के उपयोग, ठीक है। तो देखो कहा गया नियान गैस का उपयोग, नियान गैस का उपयोग विज्ञापन करने के लिए विद्युत विसर्जन नलियों में भरने में होता है, ठीक है। तो ये बात हुई पहला उपयोग। अगला देखो नियान का उपयोग वोल्टेज नियंत्रण में भी उपयोग होता है इसका नियान का, ठीक है। अगला नियान लैंप तथा नियान वायु लैंप वायुयानों के लिए दूर से सूचक का कार्य करते हैं, ठीक है। दूर से क्या करते हैं, सूचक का कार्य करते हैं नियान लैंप और नियान वायु लैंप, ठीक है। तो ये थे नियान और हीलियम के उपयोग। तो देख सकते हो भैया जो जो क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं अक्रिय गैसों से सारे बता दिए। क्यों आयनन विभव आपके उच्च होते हैं, अक्रिय गैसों की विशेषताएं, इलेक्ट्रॉन बंधुता क्यों शून्य होती है, ठीक है। तो सारी बातें हमने जान ली और इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी देख लिया, ठीक है। तो भाई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे इसके जितने भी थे। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.